नमस्कार दोस्तों, तो हमने आपको यहाँ तक की डिज़ाइन बनाकर बता दी है। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और एक बात ध्यान रखें, इस वीडियो को डेढ़ मिनट तक आप देखें, आपको ये डिज़ाइन समझ में आने लगेगी। आप एक बार डेढ़ मिनट का टाइम इस वीडियो पे ज़रूर दें, इतना ध्यान रखें, डेढ़ मिनट का टाइम आपसे मांग रहा हूँ, आप ज़रूर दें। तो हम शुरुआत से दो रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, इस प्रकार से। फिर हम यहाँ पे सॉरी यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर आठ रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर आठ रस्सी उठाएंगे। उसके बाद में यहाँ पे तीन रस्सी, एक रस्सी दबाकर आठ रस्सी उठाएंगे, एक रस्सी दबाकर आठ रस्सी उठाएंगे। तो आप डेढ़ मिनट तक इस वीडियो को जरूर देखें, आपको ये डिज़ाइन अच्छी तरह समझ में आएगी। तो अब शुरुआत, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे सेंटर में पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। फिर यहाँ पे देखिएगा, आप ध्यान रखें, तीन रस्सी दबाकर सॉरी तीन रस्सी दबाकर आठ रस्सी उठाएंगे। यहाँ पे इस बात का ध्यान रखें, तीन रस्सी दबाकर आठ रस्सी उठाएंगे। यहाँ पे आप देखिए डिजाइन के नीचे का जो हम फूल बनाते हैं वो इस प्रकार से बनाएंगे। फिर यहाँ पे एक रस्सी दबाकर आठ रस्सी उठाएंगे, इस प्रकार से एक रस्सी दबाकर आठ रस्सी उठाएंगे। फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और आगे दो रस्सी दबाकर ये जो गुंडी है इसको हम लगा लेंगे इस प्रकार से। इस गुंडी को लगाने के बाद में इसको थोड़ा टाइट कर देंगे। तो आप चैन लगाना सीख चुके होंगे अभी तक तो, अगर फिर भी अगर आपको नहीं आता है तो आप मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में इनकी लिंक दी हुई है, वहाँ जाके देख सकते हैं। अब इस साइड की जो है ये चैन है इसको भी हम लगा लेंगे इस प्रकार से। इसको लगाने के बाद में हम इसको थोड़ा टाइट कर देंगे इस प्रकार से। फिर ये जो बीच में लगा के इसे वापस खींचेंगे और अब ये जो रस्सी है इसको हम थोड़ा पास में चिपकाएंगे इसकी सहायता से, इस प्रकार से थोड़ा पास में चिपकाएंगे। आपको भी इस प्रकार से थोड़ा टाइट रखना है, पास में थोड़ा अच्छी तरह से चिपकाना है ताकि बीच में बिल्कुल भी जगह ना रहे और आपकी चारपाई अच्छी दिखाई दे। तो आप देखिए शुरुआत से तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई, उसके बाद में यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर छह रस्सी उठाई, छह रस्सी उठाई। फिर हम यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर छह रस्सी उठाएंगे। अब यहाँ पे भी हम तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी सेंटर से उठाएंगे और नई डिजाइन स्टार्ट करेंगे। फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर छह रस्सी उठाएंगे। यहाँ से छह रस्सी उठाने के बाद में आगे तीन रस्सी दबाकर फिर आगे से छह रस्सी उठाएंगे इस प्रकार से।
छह रस्सी उठाने के बाद में हम इस थोड़ा टाइट कर देंगे इस प्रकार से, और उसके बाद में आगे से तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। फिर तीन रस्सी उठाकर ये जो लास्ट की तीन रस्सी इसको दबाकर ये जो गुंडी है इसको हम इस प्रकार से लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद में इसे भी हम थोड़ा टाइट कर देंगे इस प्रकार से, और इसको टाइट करने के बाद हम इस रस्सी को दूसरी साइड में खींच लेंगे इस प्रकार से। इसको दूसरी साइड खींचने के बाद ये जो गुंडी है इसको लगा लेंगे और अब हम इसको थोड़ा पास में चिपकाएंगे इस तरह। अब ये रस्सी इसको हम पास में चिपका देंगे इस प्रकार से, इसको पास में चिपकाएंगे और इसको पास में चिपकाने के बाद में दूसरे साइड की जो है हम वापस इसको बनाना बताएंगे। आपको थोड़ा अच्छी तरह से पास में चिपकाना है। तो अब हम ये जो रस्सी है इसको हम शुरुआत से एक सॉरी शुरुआत से एक रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और आगे भी तीन रस्सी दबाकर चार रस्सी उठाएंगे यहाँ से। अब यहाँ की पांच रस्सी दबाकर चार रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर यहाँ पे हम तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे। यहाँ से आप ध्यान रखें, तीन रस्सी दबाई, फिर हमें एक रस्सी उठानी है, उसके बाद में एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है इस प्रकार से। फिर एक रस्सी दबाकर एक रस्सी उठानी है, उसके बाद में यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर आगे भी हमें तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, सॉरी तीन रस्सी दबाकर, और यहाँ पे अब हम पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, चार रस्सी उठाएंगे, फिर हम यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, आगे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर ये जो गुंडी है इसको हम लगा लेंगे इस प्रकार से। इसको लगाने के बाद में दूसरी साइड की जो गुंडी है उसको भी लगाएंगे, ये इस प्रकार से लगा लेनी है। इसको लगाने के बाद में दूसरी साइड की जो गुंडी है उसको भी हम लगाएंगे और उसको लगाने के बाद में रस्सी को दूसरी साइड में खींच लेंगे। अब ये जो गुंडी है इसको भी लगाएंगे। इसको लगाने के बाद में इसको थोड़ा टाइट कर देंगे और टाइट करने के बाद में अब हम इसको पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से। अब हम इसको पास में चिपकाएंगे। पास में चिपकाने के बाद में आगे हम इसको बनाकर बताएंगे। तो आप देखिए, अब जो हम शुरुआत से दो रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन एक रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे सात रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाई, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाई, दो रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई, फिर यहाँ पे दो रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाई, उसके बाद में यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाएंगे और बाद में सात रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाएंगे। उसके बाद में अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और यहाँ पे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाएंगे। तो आज हम आपको यहाँ तक बनाकर बताएंगे ताकि वीडियो लंबा ना हो, और अगला जो वीडियो है वो मैं बड़ा वीडियो बनाऊंगा, उसमें ये जो डिजाइन आपको बीच में स्टार्ट की है वो पूरी करके बताऊंगा। तो आप अगला वीडियो देखना ना भूलें, उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दें, ताकि जब भी मैं आगे का जो वीडियो है उसमें जो ये बीच की डिजाइन है वो पूरी बनाकर बताऊँगा तो वो आपको देखने को सबसे पहले मिले। और उसके अलावा अगर आप बात करें तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है, ये डिजाइन आपको पसंद आई है, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी है और जो नेक्स्ट हम चारपाई बनाएंगे वो किस प्रकार की बनाई है, बनानी है उसके बारे में भी बताएं। और अगर आपके मन में कोई सवाल है, आप पूछना चाहते हैं तो आप मुझे बेझिझक कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई आपको कमेंट में दूंगा, क्योंकि हर एक से कॉल पे बात करना तो संभव नहीं होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग मेरे वीडियो देखते हैं तो उनसे बात करना तो संभव नहीं है। लेकिन आप कमेंट जरूर करें, अगर आपका कमेंट सही लगा, उसका जवाब देने लायक हुआ तो मैं आपको जवाब ज़रूर दूंगा। तो इस वीडियो को लाइक कर लें और आप कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ एक बार शेयर भी ज़रूर करें। धन्यवाद।